नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है Chamatkari Totke में। आज हम आपको दिखाने जा रहे हैं कि महाशिवरात्रि के दिन भूल से भी शिवलिंग पर ना चढ़ाएं ये पांच चीजें, भगवान शिव हो जाते हैं क्रोधित। दोस्तों, लेकिन उससे पहले सब्सक्राइब करें Chamatkari Totke को और क्लिक कर लें बेल आइकन पर, जिससे कि आपको हमारे लेटेस्ट अपडेट्स मिलते रहेंगे। हमारे इस वीडियो को लाइक करके आप अपने दोस्तों और परिवारजनों के साथ शेयर भी कर सकते हैं। दोस्तों, चौदह फरवरी को महाशिवरात्रि का दिन है। इस महीने को फागुन का महीना भी कहा जाता है। आपको बता दें कि फागुन के महीने में भगवान शिव बहुत से चमत्कार करते हैं। जिन लोगों की शादी नहीं हुई है उन लोगों के लिए ये बहुत ही शुभ है। इस महीने को basant ka mahina भी कहा जाता है, क्योंकि इस महीने में न ज्यादा सर्दी होती है न ज्यादा गर्मी। शास्त्रों के अनुसार ऐसा बताया जाता है कि इसी दिन शिवजी और माँ पार्वती का विवाह हुआ था। पौराणिक कथाओं के आधार पर इस दिन सृष्टि का आरंभ अग्निलिंग, जो महादेव का विशाल रूप है, उसका भी उदय हुआ था। भगवान शिव को प्रसन्न करने के लिए व्यक्ति पूरे दिन का व्रत रखते हैं और भोलेनाथ की पूजा करते हैं। आज हम आपको महाशिवरात्रि से जुड़ी हुई कुछ बातें बताने जा रहे हैं, जिसको जानना आपके लिए बहुत ही आवश्यक है। आपको बता दें कि ऐसी पांच चीजें हैं जिन्हें महाशिवरात्रि के दिन शिवलिंग पर गलती से भी नहीं चढ़ाना चाहिए। यदि आप ऐसा करते हैं तो भगवान शिव आपसे रुष्ट हो सकते हैं। दोस्तों, हिंदू धर्म में प्रत्येक देवी देवता की पूजा की अलग अलग पद्धतियां हैं। पूजा में अलग अलग सामग्री का उपयोग किया जाता है। कुछ सामग्री ऐसी होती है जिनका प्रयोग उल्टा परिणाम भी दे सकता है। देवों के देव महादेव, कालों के काल महाकाल, जरा सी पूजा में प्रसन्न हो जाते हैं तो इसीलिए भोले कहलाते हैं। कुछ चूक हो जाए तो भोले के समान भी हैं। क्रोध के कारण रौद्र रूप भी धारण कर लेते हैं। सभी जानते हैं कि भोलेनाथ को बेलपत्र, भांग, धतूरा प्रिय है, लेकिन आपको पांच ऐसी चीजें बताते हैं जो भगवान शिव को अर्पित नहीं करनी चाहिए। सबसे पहले है केतकी का फूल। इस बारे में प्रसंग है कि एक दिन भगवान विष्णु और ब्रह्मदेव खुद को सबसे अधिक ताकतवर साबित करने के लिए आपस में लड़ रहे थे। नौबत संहारक अस्त्रों के प्रयोग तक पहुंच गई। इसी बीच ज्योतिर्लिंग के रूप में भगवान शिव प्रकट हुए। शिव ने दोनों की लड़ाई खत्म करने के मकसद से ज्योतिर्लिंग का आदि और अंत पता लगाने को कहा। दोनों में से जो भी इसका जवाब दे देगा वो श्रेष्ठ होगा। इसके बाद भगवान विष्णु ज्योतिर्लिंग के अंत की ओर बढ़ गए, लेकिन छोर का पता लगाने में वो लोग नाकाम रहे और अपनी हार स्वीकार कर ली। लेकिन ब्रह्मा जी ने इसी दौरान एक झूठी कहानी रची। वो अपने साथ केतकी का फूल ले आए। उससे उन्होंने साक्ष्य देने के लिए कहा था। वापस आकर ब्रह्मा जी भगवान शिव से कहने लगे कि उन्होंने ज्योतिर्लिंग के अंत का पता लगा लिया है और केतकी के फूल ने भी उनके झूठ को सच करार दे दिया। फिर क्या था, ब्रह्मा के इस झूठ से शिव क्रोधित हो गए। उन्होंने ब्रह्मा जी का सिर काट दिया, श्राप भी दिया कि उनकी कभी कोई पूजा नहीं होगी। तब से ब्रह्मा जी का वो कटा सिर केतकी के फूल में बदल गया। महादेव ने केतकी के फूल को भी श्राप दिया, कहा उनके शिवलिंग पर कभी केतकी के फूल को अर्पित नहीं किया जाएगा। तो दोस्तों, दूसरी चीज है तुलसी का पत्ता।
शिव पुराण के अनुसार असुर जलंधर की एक कहानी है। उसे वरदान था कि जब तक उसकी पत्नी वृंदा पतिव्रता रहेगी तब तक उसे कोई हरा नहीं सकता। लिहाजा देवताओं के बहुत आग्रह पर भगवान विष्णु ने उसका पतिव्रत धर्म नष्ट करने की सोची। वो जलंधर का वेश धारण कर वृंदा के पास पहुंच गए और इससे वृंदा का पति धर्म टूट गया। भगवान शिव ने असुर जलंधर का वध कर उसे भस्म कर दिया। वृंदा जो तुलसी में परिवर्तित हो चुकी थी, इस घटना से बेहद निराश हो गई। उसने स्वयं भगवान शिव को अपने अलौकिक और दैवीय गुणों वाले पत्तों से वंचित कर दिया। शिव की पूजा में अपनी पत्तियों के उपयोग पर उसने रोक लगा दी। तीसरी चीज है नारियल पानी। महादेव को भले ही नारियल अर्पित किया जाता है, लेकिन कभी भी नारियल के पानी से अभिषेक नहीं करना चाहिए। आमतौर पर देवताओं को चढ़ाए जाने वाले प्रसाद को ग्रहण किया जाता है, लेकिन शिवलिंग का अभिषेक जिन पदार्थों से होता है उन्हें ग्रहण नहीं किया जाता, इसीलिए शिव पर नारियल पानी नहीं चढ़ाना चाहिए। चौथी चीज है हल्दी। गुणों की खान हल्दी का भले ही स्वास्थ्य वर्धक उपयोग हो, सुंदरता बढ़ाने के लिए भी इसे इस्तेमाल किया जाता हो, लेकिन शिवलिंग पर कभी हल्दी नहीं चढ़ाई जाती, क्योंकि वो स्वयं शिव का रूप है, इसीलिए हल्दी को भी निषेध किया गया है। पांचवी चीज है सिंदूर या कुमकुम। विवाहित महिलाओं का गहना है सिंदूर। स्त्रियां अपने पति के लंबे और स्वस्थ जीवन की कामना के लिए सिंदूर लगाती हैं। इसके उलट महादेव त्रिदेवों में विनाशक हैं, विध्वंस की भूमिका निभाते हैं, लिहाजा सिंदूर से उनकी सेवा करना अशुभ माना जाता है। दोस्तों, इसके अलावा शिवलिंग पर जब भी दूध से अभिषेक करें तो जरूर ध्यान रखें कि वो पैकेट में ना हो। आजकल पैकेट में दूध खूब बिक रहा है। दूध ठंडा और साफ होना चाहिए। शिवलिंग के पास गौरी और भगवान गणेश की प्रतिमा अवश्य रखें, अकेले शिवलिंग ना रखें। शिवालय में जाकर आपने देखा होगा कि शिवलिंग पर जल धारा हमेशा रहती है। ऐसे में अगर आप भी शिवलिंग का घर में स्थापना करते हैं तो जलधारा को बरकरार रखें, अन्यथा जलधारा ना होने पर वो नकारात्मक ऊर्जा आकर्षित करेगा। शिवलिंग को घर लाते समय जरूर ध्यान रखें कि उस पर नाग लिपटा हो। शिवलिंग सोना, चांदी, तांबे का हो तो अति उत्तम होता है। तो दोस्तों, ये थी कुछ जानकारी जो जुड़ी थी शिवलिंग से और महाशिवरात्रि के व्रत से। अगर आपको हमारी ये जानकारी पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों और परिवारजनों के साथ शेयर करना ना भूलें। जुड़े रहिए Chamatkari Totke के साथ। लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए।